इस तारीख की Nitish Kumar की बैठक को लेकर बसपा प्रभारी का आया बड़ा बयान। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं ऊपर आगमैंद्र और आप देख रहे हैं National Chaupal. जैसा ही गौरतलब है, लोकसभा के 2024 के चुनाव के मद्देनजर रखते हुए तमाम विपक्षी दल अब गठबंधन बनाने की फिराक में लगातार देखने को मिल रहे हैं। बता दें कि Nitish Kumar के माध्यम से पूरे भारत के अंदर में तमाम विपक्षी दलों के नेताओं से मिलकर जो गठबंधन बनाने की जो फिराक देखने को मिली, बात करेंगे Nitish Kumar लखनऊ आए, जहां पर उन्होंने समाजवादी पार्टी से मुलाकात की, रालोद से मुलाकात की, उसके बाद में पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी से मुलाकात की, दिल्ली के अंदर में अरविंद केजरीवाल हो, तमाम तरीके से विपक्षी दलों के नेताओं से उन्होंने बातचीत की है और उनका न्योता था आने वाले तेईस तारीख को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, आने वाले तेईस तारीख को पटना बिहार के अंदर में एक महागठबंधन का महासम्मेलन का आयोजन किया गया है, जिसके बैठक को लेकर तमाम विपक्षी दलों को न्योता दिया गया है। सबसे बड़ी खबर सिर्फ यही देखने को मिल रही है कि तमाम इस महासम्मेलन के बैठक में, इस गठबंधन की बैठक में बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती, इनको न्योता नहीं दिया गया है और इसी के लेकर लगातार सुर्खियां बनी हुई है। हमने यहां पर तमाम चीजों को लेकर, खासतौर पर बिहार की राजनीति को लेकर और आने वाले तेईस तारीख को जिस प्रकार गठबंधन की बैठक होने जा रही, इसको लेकर बहुजन समाज पार्टी के बिहार प्रदेश के केंद्रीय प्रभारी डॉक्टर laljimedhankar इनसे सीधी बातचीत की है। इस पूरे मसले को लेकर उन्होंने आखिर क्या कहा, आइए जानते हैं।
अ, सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे National Chaupal इस चैनल पर। अ, जानना चाहता हूँ कि जिस तरीके से बिहार के अंदर में जो राजनीति चल रही है, देश के अंदर में हम देख रहे हैं कि आने वाले तेईस तारीख को अ, जो गठबंधन होने जा रहा है, इसका एक बैठक पटना के अंदर में रखी गई है और आप बिहार के अ, प्रदेश प्रभारी है, इस नाते किस तरीके से आप देखते हैं इस पूरे गठबंधन को और दरकिनार किया जा रहा है बहुजन समाज पार्टी को, बहन मायावती को, उनको न्योता नहीं मिला है इस गठबंधन के बैठक में, क्या क्या देखते हैं, क्या स्टैंड रहेगा बहुजन समाज पार्टी का?
जी जी। बहुजन समाज पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ साथ मिशन मूवमेंट भी है और हमारी पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष परम आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी, वो हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
जी।
चार चार बार उत्तर प्रदेश जैसे बड़े सूबे की मुख्यमंत्री रही हैं। लेकिन हम जो है, चूंकि बिहार के केंद्रीय प्रदेश प्रभारी हैं, हम लोगों का बहन जी के मामले में ऐसा मानना है कि हमारी बहन जी वो हमारी मसीहा हैं।
जी।
हमारी बहन जी वो सामाजिक परिवर्तन की महानायिका हैं। बहुजन समाज पार्टी राजनीति तो करती है, लेकिन किसी राष्ट्रीय मुद्दे पर या किसी प्रादेशिक मुद्दे पर तो वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की विचारधारा और भारतीय संविधान के सापेक्ष ही बहुजन समाज पार्टी चलती है। तो उसमें माननीय बहन जी जो भी गाइडलाइन हम लोगों को देती हैं, हम उसका अक्षरशः पालन करते हैं।
इस प्रकार के मुद्दों पर हम लोग ना तो उलझते हैं और ना ही ज़्यादा एनर्जी लगाते हैं।
जी। अ, सर अभी देखा देखा जा रहा है कि अ, तमाम जो सीटें जिस प्रकार बहुजन समाज पार्टी अपने बुल बलबूते पर लड़ने की बात कर रही है, तो बिहार के अंदर में अ, जो चुनाव लड़ा जाएगा बहुजन समाज पार्टी के अनुसार कितनी सीटों पर बहुजन समाज पार्टी लड़ेगी, किस तरीके से दावेदारी होगी, क्या रणनीति रहेगी?
अभी तक माननीय बहन जी का आदेश है हम लोगों को कि हम लोकसभा का चुनाव 40 पार्लियामेंट की सीटें हैं बिहार में, हम सभी सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारेंगे, हम सभी सीटों पर तैयारी कर रहे हैं, पूरे प्रदेश में हम तैयारी कर रहे हैं।
जी, जी। अ, क्या गाँव चलो अभियान जैसे हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में चल रहा है, बिहार में किस तरीके से अ, कोई अभियान चल रहा है, किस तरीके से बूथ स्तर तक बहुजन समाज पार्टी पहुँच रही है?
इस प्रश्न के जवाब में हम आपको ये क्लेरिफाई करना चाहेंगे, भौगोलिक परिस्थितियों को और राज्य के जातिवार समीकरणों को ध्यान में रख करके हम लोगों को माननीय बहन जी का जो गाइडलाइन प्राप्त होता है तो वो जरूरी नहीं, कुछ मामले में कॉमन गाइडलाइन प्राप्त होती है जो पूरे देश के लिए प्राप्त होती है, लेकिन कुछ गाइडलाइन वो प्रदेश को ध्यान में रख करके बहन जी हम लोगों को बताती हैं।
जी। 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 जी।
तो जरूरी नहीं है कि उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार का मूवमेंट चले या दूसरे अन्य प्रदेश में चले, बिहार में भी उसी प्रकार का मूवमेंट चले।
अच्छा।
बिहार में जातिगत समीकरण कुछ और हैं, बहन जी हमें कुछ और गाइडलाइन देती हैं, उसके हिसाब से बिहार प्रदेश में बीएसपी का काम हम चलाते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी गांव चलो अभियान जैसा निर्देश तो बिहार के लिए नहीं है, बहन जी का निर्देश बिहार के लिए था कि जिला कमेटी की समीक्षा करके उसको दुरुस्त करें, विधानसभा कमेटी की समीक्षा करके उसको दुरुस्त करें और फिर उसके नीचे की कमेटी बनाते हुए हम जितने पदाधिकारी बनाते हैं उनका जो है बंद हॉल में, बंद कमरे में कैडर कैंप चलाएं। तो हम लोग उस काम में लगातार लगे हुए हैं।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर। और इस तरीके की तमाम चीज़ें अगर आएगी तो फिर आपसे फिर एक बार इसी तमाम चीज़ों को लेकर फिर एक बार चर्चा करेंगे। शुक्रिया।
जी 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 जी, धन्यवाद, थैंक्स.
जैसा कि पूरी बातचीत में आपने साफ तौर पर देखा, बहुजन समाज पार्टी के बिहार प्रदेश के केंद्रीय प्रभारी डॉक्टर laljimedhankar, इनका यह कहना है कि बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती, इनके द्वारा ही जो दिशा निर्देश लिया जाएगा, इसके माध्यम से गठबंधन में क्या बहुजन समाज पार्टी शामिल होगी या नहीं होगी, ये तो बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती इनके मुहर लगाने के बाद ही साबित होगा। और खासतौर पर उनका यह कहना है कि जिस प्रकार बहुजन समाज पार्टी पूरे देश के अंदर में उसका वोट बैंक है और जहां पर इस गठबंधन के अंदर में बहुजन समाज पार्टी को शामिल नहीं किया जा रहा है, इससे बहुजन समाज पार्टी को खासी प्रभाव नहीं पड़ने वाला। लेकिन यह जरूर कहा जा सकता है कि गठबंधन के अंदर में अगर बहुजन समाज पार्टी शामिल नहीं होती तो जिस मंशा को लेकर गठबंधन बनाया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए तमाम गठबंधन का यहाँ पर जो पूरा का पूरा आयोजन किया गया है, अगर बहुजन समाज पार्टी इस गठबंधन के अंदर में शामिल नहीं हो सकती तो पूरी तरीके से ये गठबंधन सही साबित होगा या नहीं होगा, ये कहने की मुश्किलें बनी हुई हैं। और इसी को लेकर लालजी मेदनकर इन्होंने तमाम बातें कही है कि बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती के दिशा निर्देश के माध्यम से ही तमाम तरह की चीजें होगी और जिस प्रकार उनको दिशा निर्देश मिल रहे हैं उसी प्रकार वो पूरे बिहार के अंदर में काम कर रहे हैं। खासतौर पर अभी तमाम विधानसभा और जिला स्तरीय स्तरों पर ही बैठकों को लेकर लगातार काम चल रहा है, उसकी समीक्षा चल रही है। और उनका यह भी कहना है कि गांव चलो अभियान उत्तर प्रदेश के अंदर में चल रहा है, लेकिन बिहार के अंतर्गत तमाम जातीय समीकरण को देखते हुए बिहार के अंदर में तमाम अलग दिशा निर्देश आने वाले हैं और आ रहे हैं, उसको लेकर उनका काम लगातार जारी है। और इसी के साथ साथ लालजी मेंदनकर इनका यह भी कहना है कि आने वाले समय में इस गठबंधन में बहुजन समाज पार्टी शामिल होगी या नहीं होगी, ये तो सिर्फ और सिर्फ बहन मायावती के हाथों में है, उनके माध्यम से दिशा निर्देश आएंगे। उसी प्रकार इस तमाम गठबंधन में बहुजन समाज पार्टी शामिल होगी या नहीं होगी, ये तो वक्त ही बताएगा। लगातार तमाम तरीके की चीजें पूरे देश के अंदर में देखने को मिल रही है। इसमें गठबंधन के अंदर में बहुजन समाज पार्टी शामिल होगी या नहीं होगी, सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। बता दें, बहुजन समाज पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है। अपने पूरे भारत के अंदर में जिस प्रकार बहुजन समाज पार्टी अपना खुद का एक वोट बैंक रखती है, खुद के कैडर वोट रखती है, बहुजन समाज पार्टी का जो वोटर है वो ट्रांसफरेबल होने वाला वोटर है। लेकिन तमाम पार्टियों की अगर बात करें, इनका वोट ट्रांसफर नहीं होता। और ये बात बखूबी बहुजन समाज पार्टी भी जानती है, भारतीय जनता पार्टी भी जानती है और इसी के साथ साथ तमाम विपक्षी दल जो गठबंधन है वो भी जानता है। लेकिन गठबंधन के माध्यम से लगातार बहुजन समाज पार्टी को जिस कटघरे के अंदर में लगातार खड़ा करने का काम किया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी को अंदरूनी साठगांठ को लेकर लगातार बातचीत की जा रही है, ये तमाम चीजें देखने को मिल रही है। लेकिन जैसे जैसे जो चुनाव है ये नजदीक आएगा, उसी के साथ साथ में तमाम तरह की चीजें आगे में देखने को मिलेगी कि आखिर इस गठबंधन गठबंधन का हश्र क्या होगा, क्या ये गठबंधन भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दे पाएगा, बहुजन समाज पार्टी क्या अपने बलबूते पर चुनाव लड़ेगी या फिर बहुजन समाज पार्टी गठबंधन में शामिल हो जाएगी। तमाम तरीके से बड़े सवाल बने हुए, इनके जवाब आने वाला समय ही बताएगा। पूरे मसले को लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इसी प्रकार लालजी मेदनकर इनके साथ में जो बातचीत हुई है, इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है उसे भी लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।